जय हिंद दोस्तों, आज से हमारा एक नया सब्जेक्ट चालू हो रहा है, तो हम लोग इसको देखेंगे। जो जो मैं क्वेश्चन के लिए बोल रहा था, जो पॉलिटी हम लोग पढ़े हैं उसका जो पूरा क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को आ, कोशिश करूँगा मैं कि उसमें एक दो घंटे का पूरा जितना भी कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा उसमें हम लोग चैप्टर कवर करें, ठीक है। तो उस तरीके से हम लोग देखेंगे उसको। आ, एक मतलब बहुत ज़्यादा सवाल रहेगा उसमें, पचास सौ के लगभग इसमें कवर रहेगा पूरा प्रश्न। तो उस हिसाब से देखते हैं एक दो दिन में फिर उसको करेंगे पॉलिटी का, ठीक है। आज से हम लोग जो हिस्ट्री है अपना, हिस्ट्री का अपना चैप्टर, इसको हम लोग शुरू कर रहे हैं। अब इसका भी पूरा जो चैप्टर वाइज हम लोग आगे पढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो आज से चलिए इसको भी शुरुआत करते हैं और इसी तरीके से सीक्वेंस वाइज हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे। इसमें भी हम लोग को देखना है जितना जो इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो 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 टॉपिक जितना इम्पोर्टेंट है केवल उतना ही पढ़ेंगे, जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, इसको भी ख़त्म करेंगे, ठीक है। तो इस हिस्ट्री में हमारा सबसे पहले प्राचीन भारत का इतिहास रहेगा, उसके बाद से मध्यकालीन, उसके बाद से आधुनिक पढ़ेंगे। तो इस तरीके से हम लोग सीक्वेंस सीक्वेंस वाइज आगे बढ़ते चले जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं, हम लोग आज हिस्ट्री को देखते हैं। सबसे पहले मैं इसमें बता देता हूं कि हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे, हमारा पढ़ने का जो सीक्वेंस क्या रहेगा, ठीक है। ठीक है, सबसे पहले तो हम लोग पढ़ेंगे, शुरुआत करेंगे इससे प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत से, फिर प्रागैतिहासिक काल, फिर सिंधु सभ्यता, वैदिक सभ्यता, महाजनपदों का उदय देखेंगे, जैन धर्म देखेंगे, बौद्ध धर्म देखेंगे। जो जितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा उसमें उतना ज़्यादा समय देंगे, ठीक है। उसके बाद से शैव धर्म, वैष्णव धर्म, इस्लाम धर्म, उसके बाद से हम लोग इसी के साथ आगे बढ़ेंगे, ईसाई धर्म, पारसी धर्म, मगध राज्य का उत्कर्ष देखेंगे, सिकंदर के बारे में पढ़ेंगे, मौर्य साम्राज्य, ब्राह्मण साम्राज्य, भारत के यवन राज्य, शक और कुषाण। उसके बाद से हम लोग देखेंगे इसमें संगम युग आएगा, फिर गुप्त साम्राज्य, वाकाटक साम्राज्य राजवंश। उसके बाद से ये पुष्यभूति जिसको हम लोग ये वर्धन वंश भी कहते हैं, तो ये हम लोग देखेंगे। उसके बाद से दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंश को देखेंगे और सीमावर्ती राजवंशों का अभ्युदय देखेंगे। उसके बाद से राजपूत राजवंशों की उत्पत्ति देखेंगे। तो ये हमारा प्राचीन भारत के अंतर्गत हमारा इतना चैप्टर है, और जो जितना जिस तरीके से जिसमें ज़्यादा फैक्ट वगैरह यही सब चीज़ें इसमें ज़्यादा है हिस्ट्री में, है ना। तो उस हिसाब से हम लोग आगे इसमें बढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, आज हम लोग फर्स्ट चैप्टर को देखेंगे।
आज हमारा फर्स्ट चैप्टर रहेगा, ठीक है, ये चैप्टर 1.1 यानी कि ये पार्ट वन है पहला चैप्टर का, ये पहला पार्ट है। इसमें और भी है थोड़ा बहुत जो इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है उसको देखेंगे। देखिए, तो आज हम लोग को पढ़ना है प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत, ठीक है। हम लोगों को इतिहास, मेजर इतिहास में हम लोग क्या पढ़ते हैं, ठीक है, इसमें सबसे मेजर क्या होता है, सबसे इम्पोर्टेंट है इतिहास में जितना भी चीज़ हम लोग को बीत गया है, जो बीता हुआ है, जो भी बीता आज से अब अभी जो है वो प्रेजेंट है, इससे पहले का सारा चीज़ क्या होता है, इतिहास में चला जाता है। तो इतिहास को अगर हम लोगों को पीछे देखना है कि हम लोगों ने कुछ साल पहले, कई साल पहले हम लोग क्या किए, उस समय हमारा किस तरीके से व्यवस्थाएं थी, तो उसको देखना, उसको जानने के लिए हमारे पास क्या-क्या ऐसा स्रोत होना चाहिए, क्या-क्या ऐसा मैकेनिज्म होना चाहिए जिससे हम लोग अपने प्रीवियस जो पिछले इतिहास को देख सकें, ठीक है। तो उसके लिए होते हैं स्रोत। उसमें क्या-क्या होते हैं, मान के चलो पिछले आ, आ, जो भी हमारे जो पुराने जो समय थे उस समय आ, कोई ऐसा बुक लिखा गया हो, देखे होंगे कि कुछ कुछ अभी भी बहुत सारे ऐसे कहीं पे भी ऐसे खुदाई वगैरह होता है तो उस समय कुछ ना कुछ ऐसे प्राचीन धातु वगैरह मिलते हैं, कहीं शिलालेख मिलता है, कहीं पत्थर मिलता है, कहीं किसी के इतिहास से कुछ पता चलता है। तो ये जो सारी चीज़ें जो है ना, यही हम लोगों को प्राचीन के बारे में, प्राचीन की व्यवस्थाओं को बताते हैं, ठीक है। तो हम लोग प्राचीन को सबसे पहले जो प्राचीन इतिहास अगर हम लोग को पढ़ना है प्राचीन इतिहास को, तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि इतिहास को जानने का स्रोत क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसी को देखेंगे, इसी में जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसको देख लेते हैं। ये तुरंत कंप्लीट इसको कर लेंगे, फिर लगातार इसी तरीके से जितना जल्दी होगा आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो हम लोगों को समझ में आ गया कि इतिहास को जानने के लिए स्रोत जरूरी है। अब स्रोत कौन-कौन से होते हैं यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग। देखिए, यहाँ पे हम लोग को इतिहास को जानने में मदद करने वाले जो स्रोत हैं उसमें से देखिए एक धर्म ग्रंथ होता है, ठीक है, उसके बाद से ऐतिहासिक ग्रंथ भी होता है, विदेशियों का विवरण भी होता है, क्योंकि कई बार देखे होंगे कि कोई भी ऐसा व्यक्ति बाहर से भी अगर आता है, कहीं से भी आता है, तो वो अगर किसी चीज़ के खोज में आता है तो वो भी एक तरीके से पुस्तक लिखने का प्रयास करता है, एक तरीके से उसका विवरण लिखता है, ठीक है, उसकी जानकारियों को कलेक्ट करता है। तो इन लोगों से भी ये सब चीज़ें पता चलती हैं। उसके बाद से पुरातत्व संबंधी साक्ष्य, यानी कि पिछले इतिहास में जो भी चीज़ें घटनाएं हुई हैं उससे रिलेटेड अगर कुछ भी ऐसा साक्ष्य मिलता है तो उससे भी हम लोग को पता चलता है कि इतिहास में यानी कि पास्ट में क्या-क्या घटनाएं हुई हैं, किस तरीके से व्यवस्थाएं थी। तो ये चार जो चीज़ें हैं इनको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। ये जो चीज़ें हैं इनसे क्या होता है, हम लोग को जानकारी मिलती है इतिहास की, ठीक है। यानी कि ये इतिहास के स्रोत कहलाते हैं। नॉर्मल है, इसको ऐसा एग्जाम में नहीं आता है, लेकिन हम लोगों को केवल शुरुआत करने के लिए ये जानना है, ठीक है। कुछ पॉइंट यहाँ से अब शुरू हो जाएंगे जो कि एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे, ठीक है। तो देखेंगे उसको। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि जो धर्म ग्रंथ एवं ऐतिहासिक ग्रंथ से मिलने वाली महत्वपूर्ण जानकारियाँ। यहाँ पे हम लोग धर्म ग्रंथ वगैरह के बारे में देखेंगे, जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जिनको हम लोग को जानना चाहिए, वहाँ से हम लोग को क्या-क्या जानकारी मिलता है, ठीक है। तो हमारे भारत का सबसे प्राचीन धर्म ग्रंथ क्या माना जाता है? वो माना जाता है वेद, ठीक है। और इसके संकलनकर्ता कौन है? महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास, ठीक है। तो ये जो लोग हैं ये ये जो धर्म ग्रंथ है, जो वेद है, उसके संकलन करता है, ठीक है। तो ये यहाँ से आप याद रखेंगे कि जो प्राचीन धर्म ग्रंथ है वो क्या है, सबसे प्राचीन धर्म ग्रंथ वेद है। और वेद के कितने प्रकार के हैं? तो चार प्रकार के हैं। कौन से है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो हम लोग इसके बारे में देखेंगे। इससे दो चार पॉइंट जो जो इम्पोर्टेंट जो होता है, जो एग्जाम में कई बार इससे रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है, तो हम लोग उसको आज देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले ऋग्वेद के बारे में जानते हैं, ठीक है। ऋग्वेद का क्या मतलब है? ऋग्वेद में ऋचाओं के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या-क्या होता है कि एक तरीके से जितने भी ऐसे इससे पिछले इतिहास में राजनीतिक प्रणाली रही है, उनका व्यवस्थाएं कैसी रहेंगी, ठीक है, वो उनका एक तरीके से समाज का व्यवस्था, वो सारी चीज़ें इसमें एक तरीके से उसका एक ज्ञान है इसमें, ठीक है। उसमें जो, जो ये ऋग्वेद है उसके अंतर्गत ये सारी चीज़ें प्राप्त होती हैं, यानी कि ये सारी चीज़ें उसमें लिखी हुई हैं, ठीक है। कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछ देता है कि ऋग्वेद में कितने मंडल हैं, कितने सूक्त हैं और कितने ऋचाएं हैं, ठीक है। तो ये क्या है, मतलब एक ऑप्शन आता है। तो याद रखेंगे कि ऋग्वेद में दस मंडल, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त और एक हज़ार चार सौ बासठ जो हैं वो ऋचाएं हैं, ठीक है। ये याद रखना है। और देखिए जो इस वेद को जो पढ़ने वाला ऋषि होता है उस ऋषि को होत्री कहते हैं। ये ये भी कई बार प्रश्न में पूछा जाता है, ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे कि जो भी ऋषि इस, इस वेद को पढ़ता है उसको हम लोग होत्री कहते हैं, ऋग्वेद में ये वर्णन है, ठीक है। और इसमें क्या बताया गया है, इसमें वेद से आ, इस, इसमें आर्यों के राजनीतिक प्रणाली, इतिहास और ईश्वर की महिमा के बारे में इसमें जानकारी मिलती है। तो ऋग्वेद से क्या मिलता है जानकारी, ये आपको याद रखना है। उसके बाद से देखिए विश्वामित्र के द्वारा रचित ऋग्वेद के तीसरे मंडल में याद रखेंगे, तीसरे मंडल में सूर्य देवता और ये सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का यहाँ पे वर्णन है इसमें, ठीक है। किसमें, तीसरे मंडल में। जो जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है बस उसी को हम लोग को ध्यान रखना है, हर चीज़ों को नहीं पढ़ना है, ठीक है। देखिए नौवें मंडल में क्या है, नौवें मंडल में देवता सोम का उल्लेख है, ठीक है। तो ये ऋग्वेद से रिलेटेड जो है छह पॉइंट आपको बस अच्छे से याद रखना है। आगे देखते हैं हम लोग यजुर्वेद। yajurved kya hai, यजुर्वेद है देखिए यहाँ पे सस्वर पाठ के लिए इसमें मंत्र तथा ये जो बलि है, बलि आ, किस तरीके से उसको बलि किस तरीके से चढ़ाना चाहिए, उसमें क्या-क्या नियमों का अनुपालन करना चाहिए, इस मतलब एक तरीके से इसमें ज़्यादातर क्या है कर्मकांड, ठीक है, मंत्र वगैरह ये सारी चीज़ों की बातें इसमें यजुर्वेद में ज़्यादा की गई। तो सभी में जैसे अभी हम लोग ऋग्वेद पढ़े, उसकी क्या खास बात है, उसमें क्या लिखी गई है, किस तरीके से किस टॉपिक पे बात किया गया है, ये याद रखना है आपको। यजुर्वेद में क्या लिखा गया अब उसको याद रखना है, ठीक है। तो इसमें क्या है, मंत्र और बलि से रिलेटेड जो बातें हैं वो सभी चीज़ों का अनु, अनुपालन के लिए इसमें लिखी गई हैं। देखिए इसके जो पाठकर्ता होते हैं उसको हम लोग यहाँ पे बोलते हैं अथर्वयु, ठीक है, अथर्व, अथर्वयु, ठीक है। थोड़ा सा उच्चारण में प्रॉब्लम हो रहा है लेकिन याद रखेंगे, ठीक है ना। देखिए आगे देखते हैं, यजुर्वेद में यज्ञों के नियमों एवं विधि विधानों का संकलन है, ठीक है। तो ये किस चीज का, इसमें क्या लिखी गई है, सिंपल सी भाषा में आपको याद रखना है क्या लिखी गई है। जितने भी ये सारी चीजें यज्ञ वगैरह से, मंत्र वगैरह से रिलेटेड और बलि का जो व्यवस्था है उससे रिलेटेड, ये सारी चीजें यज्ञ से रिलेटेड जो नियम, जो भी नियम वगैरह हैं, तो ये सारी चीजें जो हैं यजुर्वेद में लिखा गया है। ये बलिदान का भी, बलिदान विधि का भी वर्णन है इसमें। यह एक ऐसा वेद है, याद रखेंगे इसको, ये गद्य और पद्य दोनों में है, दोनों में ये वर्णित है, गद्य और पद्य में। तो ये जो है कुछ कुछ खास बातें जो हैं वेद के, यजुर्वेद का जैसे ये खास बात है, तो इसको आप बहुत अच्छे से याद रखेंगे, ये इस तरीके से प्रश्न बनता है, ठीक है। देखिए अगला इसमें देख लेते हैं सामवेद के बारे में। देखिए साम का शाब्दिक अर्थ है गान, ठीक है। तो इसमें अब किस, इसमें क्या टॉपिक रहेगा, मेन टॉपिक क्या रहेगा? मेन टॉपिक रहेगा जितने भी संगीत वगैरह से रिलेटेड सारी बातें इसमें रहेंगी, ठीक है। इस वेद में मुख्यतः यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले ऋचाओं का संकलन होता है और इसके पाठकर्ता को क्या कहते हैं? उद्गात्री, ठीक है। और इसमें कितने सूक्त होते हैं? 1810 सूक्त होते हैं, ठीक है। देखिए इस, इस ये जो सामवेद है, सामवेद को भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है, याद रखेंगे। यजुर्वेद तथा सामवेद में किसी भी विशिष्ट ऐतिहासिक घटना का वर्णन नहीं मिलता है। इसका क्या मतलब है? देखिए इससे पहले जो हम लोग देखे, ये, ये सबसे पहले हम लोग जो ऋग्वेद देखे, ऋग्वेद में फर्स्ट में ही ये बताया गया है कि जितने भी राजाओं वगैरह जो आर्यों से रिलेटेड उस समय जो भी राजा थे, उनका जो राजनैतिक विचार विमर्श, राजनीतिक जो भी उस समय व्यवस्थाएं थी, उनका जीवन था, उन सब के बारे में बात किया गया है, ठीक है। लेकिन हम लोग उसके बाद जब हम लोग देखते हैं कि बाकी जो ऋग्वेद के बाद से जो आया यहाँ पे, ये ऋग्वेद के बाद से यजुर्वेद जो आया, यजुर्वेद में मंत्र वगैरह के बारे में बताया गया था, जिसमें कि कहीं से भी आपको ये नहीं पता चलेगा कि कोई ऐसा ऐतिहासिक चीज़ें हैं ना, यहाँ पे जो राजाओं के बारे में या फिर आ, जो राजा हैं या फिर उस समय आर्यों आर्यों का जो भी व्यवस्था था, जीवन शैली था, वो सब के बारे में आपको यहाँ पे नहीं पता चलेगा यजुर्वेद में। सेम वैसा ही जो है सामवेद में, सामवेद में भी आपको ऐसा कोई भी चीज़ नहीं पता चलेगा, ठीक है। इसमें क्या रहेगा, जितने भी यज्ञ से रिलेटेड जो भी गाए जाने वाले संगीत हैं उनसे रिलेटेड इसमें बात की गई है। लास्ट आता हमारा अथर्ववेद। तो अथर्ववेद को देख लेते हैं, अथर्ववेद में क्या इम्पोर्टेंट बातें हैं। देखिए अथर्व, ये अथर्व ऋषि के द्वारा रचित इस वेद में कुल 731 मंत्र और लगभग 6000 इसमें पद्य हैं, ठीक है। और इसके कुछ जो मंत्र है ऋग्वैदिक मंत्रों से भी प्राचीनतर है, तो यहाँ पे ये याद रख सकते हैं आप। इसमें मुख्य रूप से जो भी औषधि वगैरह से रिलेटेड जो चीज़ें हैं ना, आर्थिक चीज़ें हैं इसमें, साथ ही जितने भी औषधि वगैरह साइंस से समझ लो, उस समय का ये साइंस है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे कि इसमें जो अथर्ववेद है वो साइंस से रिलेटेड जो भी यहाँ पे बातें हैं, यानी कि साइंस का मतलब है यहाँ पे क्या है कि हमारे एक तरीके से औषधि के बारे में जितने भी बीमारियों वगैरह का हम लोग देखेंगे, प्राचीन कोई भी चीज़, बहुत सारे ऐसे साक्ष्य मिलते हैं कि पिछले ज़माने में भी, यानी कि पुराने जो इतिहास में हम लोग देखेंगे कि उस समय के लोग भी।
वो लोग के पास भी बीमारियों को ठीक करने का बहुत सारा ऐसा टेक्निक था, तरीका था उनके पास भी, ठीक है। तो वो जानकारी मिलता है। तो ये याद रखेंगे जो अथर्ववेद है वो औषधि से रिलेटेड बातों का उल्लेख किया गया उसमें, ठीक है। तो ये याद रख सकते हैं। उसके बाद से ऐतिहासिक दृष्टि से अथर्ववेद का महत्व इस बात में है कि इसमें सामान्य मनुष्यों के विचारों और अंधविश्वासों का विवरण मिलता है। इसमें ये भी मिलेगा, जो भी मनुष्य का जो विचार विमर्श है, अंधविश्वास है, ये सारी चीज़ें भी इसमें मिलेंगी, ठीक है। उसके बाद से देखिए लास्ट में ये सबसे प्राचीन वेद जो है हम लोग को जानकारी है ऋग्वेद है, और सबसे बाद का जो है वो अथर्ववेद है, है ना। तो इस तरीके से ये हमारा जो है ये पहले चैप्टर का ये पहला शुरुआत है। धीरे धीरे हम लोग इसको और आगे बढ़ते हुए चलेंगे, पूरा सीक्वेंस वाइज चलेंगे। टाइमिंग पे हमारा हर हर जो हर रोज़ आता है, ठीक है, नौ बजे आपको ये वीडियो सारी चीज़ें दिखेंगी। अगर आप अभी भी डिसिप्लिन में अपने आप को लाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। बाकी कुछ करें ना करें, लेकिन ये तो है कि टाइमिंग पे आप आज से एक आधा घंटे एक घंटे का अपना समय दे करके आज से हिस्ट्री अपना पढ़ना और उसका NOTS बनाना शुरू कर दीजिए। तो इसी तरीके से हम लोग साथ में चलते रहेंगे पढ़ते हुए, ठीक है। तो फिर इसी तरीके से मिलेंगे फिर अब इतिहास का फिर अगले वीडियो में, ठीक है। इसी चैप्टर का सेकेंड पार्ट में देखेंगे और क्या-क्या इसमें इम्पोर्टेंट बातें हैं, ठीक है। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।